खुशिया चाहे किसी के साथ भी बाटो पर गम हमेशा प्रोस्यमन इंसान के साथ बाटने चाहिए वक्त काईता है मैं फिर ना आऊंगा क्या पता मैं तुझे हसाऊंगा या रुलाऊंगा जिना है तो इस पल को ही जिले क्योंकि इस पल को में अगले पल तक ना रोप पाऊंगा हमेशा दुसरों की मदद के लिए तैयार रहे क्या पता आपकी छोटी सी मदद से किसी की जिन्दगी सवर जाए किसी को हच्चे ज़्यादा पाऊ मत दो काई ऐसा ना हो वो आपको रद्दी के पाऊ समझने लगे संतोस ही सबसे बड़ा धन है इसके पास संतोस है वो स्वस्थ है सुखी है और वही सबसे बड़ा धनवान है जरूरी नहीं कि हर तूटा हुआ इंसान आपको रोता हुआ मिले कुछ अपनी मुस्कान के पिछे लाखो दर्द छुपाय रखते हैं कभी-कभी हम किसी के लिए उतना जरूरी भी नहीं होते जितना हम सोच लेते हैं गरत लोगों की जीत उसी समय ताय हो जाती है जब सही लोग चूप हो जाते हैं जब तक अपनों से ठोकर ना मिले इंसान होस में नहीं आता अगर जिन्दकी में खुझ रहना चाहती हो तो आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को अपनी फिलिंग से ज़्यादा स्ट्रॉंग बना के रखो साथ छोडने वाले को तो बहाना चाहेगी वरना दिभाने वाले तो मौत के दरवाजे तक भी साथ नहीं छोड़ते किसी से बात करते समय उसका नाम लेकर बात किजिए इसे वो व्यक्ति आपको ज़्यादा पसंद करेगा सचे दिल के लड़के या लड़किया किसी भी काम को ना नहीं कहे पाते यदि ये कहे भी लेते हैं तो अंदर ये अंदर उन्हें खुद में बहर बुरा मैसूस होता है कोई भी आपसे उतना प्यार नहीं करता जितना आप अपनी सोच में सोच लेते हैं पंदरा साल की उमर तक कोई भी बच्चा अपने आपको सिसे के सामने अच्छे से नहीं पैचान पाता है पलाट कर जवाब देना बैसक गलत बात है पर अगर सुनते रहो तो लोग बोलने की हदे बोल जाते हैं